चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन में क्या है कि एक टू कॉइल्स हम लोगों के पास, एक कॉइल वन है, एक कॉइल टू है, और उन दोनों में रेडियस जो है वो फर्स्ट कॉइल की ट्वाइस है। तो चलो ये फर्स्ट कॉइल है, इसको मैं मान लेता हूँ कॉइल फर्स्ट, इसकी radius R one two times R two है, मतलब ये एक छोटा कॉइल होगा, मान लो ये इसकी रेडियस आर टू है, इसमें number of turns N one मान लेता हूँ, इसमें number of turns N two मान लेता हूँ। और ये कहता है कि इसमें करंट I one अगर फ्लो हो रही है और मान लो इसमें करंट आई टू फ्लो हो रही है, और ये I one यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बी वन बनाया और यहाँ पर ये मैग्नेटिक फील्ड बी टू बनाया, तो कहता है कि magnetic field at the centre same है, तो potential difference applied across them. अब देखो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड तो ऐसे तो निकाल नहीं सकते, ठीक है। तो एक्चुअली ये जो करंट फ्लो हो रही है वो किसी न किसी पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से आ रही है, वो मैं E M F E one मान लेता हूँ और ये E M F E two मान लेता हूँ। तो यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड वोल्ट नहीं, बेसिकली ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत यहाँ पे मिस्टेक है, तो ये रेशियो पूछा जाता है, E M F E one upon E two की रेशियो पूछ रहा है मेरे हिसाब से। तो चलो यहाँ से अब ये देखोगे तो सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड इक्वल है तो मैग्नेटिक फील्ड इक्वल कर लो और नंबर ऑफ टर्न्स और रेडियस में रेशियो निकाल लो। तो radius R one upon R two की जो वैल्यू आ जाएगी, R one two times R two है तो ये आ जाएगा आर टू, मतलब ये आ जाएगा टू आ जाएगा। और नंबर ऑफ टर्न्स दोनों का लेंथ सेम है, इसका भी लेंथ और इसका भी लेंथ सेम है, तो ये लेंथ टू पाई आर वन और number of turns N one है और ये लेंथ सेम है तो two pi R two radius और इसमें number of turns N two है। तो यहाँ से अगर मैं सॉल्व करके एन वन और एन टू की रेशियो निकाल लूँ तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा, नंबर ऑफ टर्न्स का रेशियो मिल जाएगा N one R one, N one R one is equal to N two R two, और आर वन जो है टू टाइम्स आर टू है तो यह आ जाएगा एन वन और यह आ जाएगा एन टू और ये आर टू। तो आर टू ने आर टू को ख़त्म कर दिया तो N one upon N two की वैल्यू वन बाई टू आ जाएगी। तो N one upon N two की वैल्यू वन बाई टू और R one upon R two की वैल्यू टू आ गई। ये हमें बाद में यूज होगा मैग्नेटिक फील्ड जब निकालोगे। तो चलो सबसे पहले मैग्नेटिक फील्ड इक्वेट कर लेते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड जो सर्कल में होती है वो mu naught I upon two R होती है, एक टर्न्स की हो जाए। तो पहले कॉइल की magnetic field B one is equal to mu naught I one और two pi R one N one, और दूसरे की वजह से बी टू की जो वैल्यू बनेगी वो आ जाएगी म्यू नॉट आई टू और टू आर टू और मल्टीप्लाइड बाई एन टू। अब according to the condition of the question ये दोनों इक्वल है प्यारे बच्चों, तो इक्वल है तो इक्वल कर दो यार, क्या दिक्कत है। तो यहाँ से अगर इक्वल करोगे तो बी वन बराबर है बी टू के, इक्वेट करोगे तो म्यू नॉट टू खत्म हो गया, मतलब ये आ जाएगा I one N one upon R one is equal to I two N two upon R two. तो ये वाली चीज़ हमें मिल गई। अब करंट को वोल्टेज से रिलेट करो तो ऑब्वियसली रिलेट कर सकते हैं करंट को वोल्टेज से, तो V is equal to I R, तो E M F E one is equal to I one और resistance of the coil, length same है तो रेजिस्टेंस सेम होगा, rho L upon A resistance R होता है तो length area cross section same है तो रेजिस्टेंस तो सेम होगा। तो E M F E one, E F E one ये आ, आ जाएगा यहाँ से, तो E M F E one, तो E two I two upon R two, तो E M F E one upon E two की जो वैल्यू आ जाएगी वो I one upon I two के इक्वल आ जाएगी। ये यहाँ से रेशियो मिल गया। तो डायरेक्ट यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि ये I one upon I two की जो वैल्यू आ जाएगी वो E M F E one upon E two के इक्वल आ जाएगी, रेजिस्टेंस सेम है, और ये आ जाएगा N two upon N one इधर बच गया और इधर बच गया R one upon R two. अब सारी वैल्यू डाल दो तो N one upon N two हम लोग पहले से कैलकुलेट करके लाए थे, two, N two upon N one two हो जाएगा, और इधर से R one upon R two पहले से ही, R one upon R two पहले से ही टू आया था, तो ये जो है टू आ जाएगा, कुल मिला के फोर आ जाएगा E M F E one upon E two की रेशियो। ये वाली चीज़ रेशियो एक्चुअली ऐसे कैसे निकाल सकते हैं यार, डायरेक्ट निकाल नहीं सकते पोटेंशियल, तो रेशियो निकालना इसमें ज़्यादा अच्छा है। That is four, fourth option सही है।